Hello and welcome to the channel natural yoga physio pharmacy. Friends, आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि frostbite क्या होता है, इसके causes क्या क्या होते हैं, कौन कौन से स्टेज हैं इसके और treatment और प्रिकॉशंस के बारे में देखेंगे। तो आइए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। Frostbite एक ऐसा कंडीशन है जिसमें ठंड के मौसम में टेम्परेचर लो होने पर स्किन टिश्यू डैमेज हो जाते हैं। इस कंडीशन में शरीर का कोई भी भाग अफेक्टेड हो सकता है, लेकिन मोस्टली हाथ पैर की अंगुलियाँ और फेस में नाक और कान में ठंड ज़्यादा लगने से ब्लड सर्कुलेशन कम हो जाता है, जिसके कारण इसका प्रभाव हाथ पैर और चेहरे पे ज़्यादा पड़ता है। Causes की अगर हम बात करें तो जब ठंड ज़्यादा लगता है तब शरीर अपने महत्वपूर्ण अंगों को प्रोटेक्ट करने का प्रयास करता है, जिसमें त्वचा के नीचे ब्लड वेसल्स संकुचित होकर शरीर के आंतरिक गर्मी को बनाए रखते हैं। ब्लड वेसल्स के इस तनाव के कारण ब्लड डाइवर्ट हो जाता है, जिसके कारण स्किन टिश्यूज को प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं मिल पाता, जिससे स्किन टिश्यूज फ्रीज हो जाते हैं और वार्म ब्लड नहीं मिल पाने से टिश्यूज डेड होने लगते हैं। ठंड के कारण frostbite अचानक से डेवलप हो जाते हैं। तापमान का बहुत ज़्यादा कम होना और ठंड हवाओं का चलना frostbite का मुख्य कारण होता है। अति संवेदनशील और अपर्याप्त कपड़े पहनने से frostbite हो सकता है। इसके अलावा स्किन का किसी मेटल ऑब्जेक्ट के साथ लगातार टच में रहने से सर्कुलेशन कम होने के कारण यह हो सकता है। साथ ही साथ कोई ऐसे डिजीज या डिसऑर्डर जिसके कारण ब्लड सप्लाई स्किन में प्रॉपर नहीं हो पाता, frostbite कॉज करता है। Frostbite के स्टेजेज की अगर हम बात करें तो frostbite तीन स्टेज में डेवलप होते हैं और हर स्टेज में एक अलग ही तरह का दर्द महसूस होता है। Frostbite के फर्स्ट डिग्री स्टेज में स्किन सफ़ेद या हल्के पीले दिखते हैं और स्किन में जलन और खुजली होती है। इस स्टेज में अगर अफेक्टेड स्किन को गर्माहट दी जाती है तो इसके symptoms वापस चले जाते हैं। सेकेंड डिग्री frostbite में लगातार ठंड लगते रहने से उस अफेक्टेड एरिया में सेंसेशंस यानी कि संवेदना चली जाती है और स्किन टिश्यूज में पेन, रेडनेस, स्वेलिंग आदि symptoms दिखाई देते हैं। इस स्टेज में स्किन को गर्म करने पर छाले पड़ जाते हैं और स्किन छिल जाता है और फिर ब्लिस्टर्स यानी कि फफोले हफ्तों तक बने रहते हैं और अफेक्टेड एरिया में पेन और टेंडरनेस महीनों तक रहता है। थर्ड डिग्री frostbite के कंडीशन में स्किन हार्ड और मोम जैसा नर्म हो जाता है। इस स्टेज में स्किन टिश्यू डाई हो जाते हैं और इडेमा हो जाता है। इसके अलावा frostbite के सीवर कंडीशन में मसल्स, टेंडन्स और नर्व्स में डैमेज हो सकते हैं। साथ ही साथ स्मॉल ब्लड वेसल्स में ब्लड क्लॉट बन सकते हैं, जो सर्कुलेशन को ब्लॉक करके Thrombophlebitis और Gangrene जैसे कंडीशंस कॉज कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, Gangrene भी अधिक ठंड के मौसम में बॉडी टिश्यू को डैमेज करते हैं। Gangrene और Thrombophlebitis के ऊपर सेपरेट वीडियो हमने अपलोड कर दिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दे रहा हूँ, वहाँ से आप जाकर वीडियो देख लीजिए। Frostbite के treatment की अगर हम बात करें तो प्रारंभिक चिकित्सा इस बात पर फोकस करता है कि हमें इस कंडीशन में क्या नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसके बारे में बहुत सारी गलत धारणाएँ प्रचलित हैं। सबसे पहले frostbite के कंडीशन में अफेक्टेड टिश्यू को बर्फ़ से धोना या रगड़ना नहीं चाहिए, नहीं तो डैमेज बढ़ सकता है। टिश्यू लॉस को कम करने और कॉम्प्लिकेशन से बचने के लिए अफेक्टेड टिश्यू को डायरेक्ट आग के संपर्क में रखने के बजाय गुनगुने पानी में डुबाना चाहिए, जिसमें गुनगुने पानी का तापमान 100 डिग्री से 110 डिग्री फ़ारेनहाइट के बीच होना चाहिए। 110 डिग्री फ़ारेनहाइट से ज़्यादा तापमान होने पर सेंसेशन के लॉस होने के कारण स्किन जल सकता है, जिसके कारण त्वचा में पेन, रेडनेस और ब्लिस्टर्स बन सकते हैं। त्वचा को धीरे धीरे थपथपाने से एडिशनल इंजरी नहीं होता है। अगर पेशेंट घर से कहीं बाहर जाता है उस समय अफेक्टेड एरिया को गर्म रखना चाहिए। उस अफेक्टेड एरिया को शरीर के किसी गर्म पोर्शन के कांटेक्ट में रखना चाहिए, जैसे कि आर्मपिट के नीचे या जांघों के बीच में, और उस एरिया में गर्म सूखे कंबल लपेटे होने चाहिए। फ्रोजन एरिया के टिश्यूज को इन्फेक्शन से बचाने के लिए साफ़ करके रखना चाहिए। इस कंडीशन में स्मोकिंग को अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि स्मोकिंग से ब्लड वेसल्स सिकुड़ जाते हैं। साथ ही साथ फ्रोजन एरिया में गर्मी लाने के लिए ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ावा देना चाहिए। सभी तरह के frostbite को फिजिकली एग्जामिन किया जाता है। इसके आधार पर इन्फेक्शन को रोकने के लिए एंटीबायोटिक जैसे कि एमोक्सिसिलिन या मोनोसेफ को प्रेस्क्राइब किया जाता है और साथ ही साथ ब्लड वेसल्स में क्लॉटिंग को रोकने के लिए कुछ एंटीकोएगुलेंट्स जैसे कि हिपेरिन और वारफेरिन को दिया जाता है। प्रिवेंशन की अगर हम बात करें तो frostbite को प्रिवेंट करने के लिए सबसे पहले अच्छे गर्म कपड़े पहनने चाहिए, जिससे स्किन अच्छी तरह ढकी रहे और स्पेशली हाथ पैर व चेहरे की स्किन ढकी रहे, क्योंकि frostbite का अफेक्ट इसी एरिए में ज़्यादा होता है। ठंड बहुत ही ज़्यादा होने पर frostbite से बचने के लिए अनावश्यक घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं। अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें।